पुष्पा चार साल पहले अपने प्रेमी मंटू को अपने प्यार के जाल में फंसाती है और फंसाने के बाद उससे इतना प्यार, गहरा प्यार दिखाती है कि मंटू उसके प्यार में पागल हो जाता है और पागल होने के बाद उसके पीछे पीछे घूमने लगता है। और जब उसके पीछे पीछे घूमता है तब पुष्पा किसी और से प्यार करती है और करने के बाद उससे शादी कर लेती है और शादी करने के बाद अपने ससुराल जाती है और जाकर छः महीना तक अपने ससुराल में रहती है और ससुराल में रहने के बाद उसको लगता है कि हमारे लिए मंटू ही सही था। तब वो मंटू से फिर एक बार और प्यार का नौटंकी करती है और मंटू मान भी जाता है और मानने के बाद उससे बातचीत भी होने लगती है और कई बार लेकर मंटू घर से फरार भी हो जाता है और फरार होने के बाद वो घर पर आती है और घर पर आने के बाद पता चलता है कि उसी के घर में जाना है और उसी के घर में रहना है। उसके बाद उसके ऊपर जब वो नहीं मानता है शादी के लिए, वो उसकी माँ, मंटू की माँ और मंटू कहता है कि पहले तुम्हारा जहाँ शादी हुआ है वहाँ से तुम तलाक ले लो और तलाक लेने के बाद फिर तुम आओ और हम तुम्हारी शादी करवाएंगे और तुमको इस घर में रहने देंगे। लेकिन एक बात नहीं सुनती है और जा कर के एफआईआर करती है और एफआईआर करने के बाद अपने ही प्रेमी मंटू को सलाखों के पीछे डलवा देती है और जब सलाखों के पीछे मंटू जाता है तब अपनी बातों को बड़ी आसानी से मनवा लेती है और कहती है कि तुमसे प्यार करते हैं, रहेंगे तो तुम्हारे साथ, जिएंगे तो तुम्हारे साथ, मरेंगे तो तुम्हारे साथ। उसके बाद मंटू के परिवार वाले नहीं मानते हैं, उसकी माँ नहीं मानती है और नाराज़ होकर के घर छोड़ करके लखनऊ चले जाती है, क्योंकि उसके पिता, मंटू के पिता जो है वहीं पे लखनऊ में ठेकेदारी का काम किया करते थे। और जब वहाँ पे उसकी माँ चली जाती है, वहाँ पे कुछ समय तक रहती है और रहने के बाद पता चलता है कि हमारे बेटे अकेले घर पे रहता है और वो घर पे आती है। घर पे आने के बाद पता चलता है कि इश्क जो है चरम सीमा पर चल रहा है। उसके बाद में उसका बेटा के ऊपर जब एफआईआर हुआ था तो वो जेल भी चला गया था। फिर वो उसको बेल पे जो है कंडीशन अप्लाई करके जो है लेकर बाहर आ जाता है। जब वो बाहर आता है तब सब शादी की तैयारी चलती है। उसके बाद घर में लड़की रहने लगती है मंटू के घर में। जब मंटू के घर में रहती है तो कुछ बात को लेकर के अनबन होती है कि खर्चा हमारा कौन देगा। तब मंटू की माँ कहती है कि खर्चा तो हम तब देंगे जब तुम्हारा पहला पति जब तुमको तलाक दे देगा और हमारे बेटा से जब तुम्हारी शादी हो जाएगी तब हम लोग तलाक देंगे, तब तक तुम्हारा भाई तुम्हारा खर्चा उठाएगा, तुम्हारे घर वाले तुम्हारा खर्चा उठाएंगे। पुष्पा इस बात से नाराज़ थी। दोनों को लेकर के झगड़े होते रहते थे, कहा सुनी होती रहते थी, लेकिन किसी को इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि पुष्पा अपने ही प्रेमी को रॉड से वार करेगी और उसको जो है ख़त्म कर देगी, उसकी दुनिया हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर देगी और उस परिवार के ऊपर ऐसा दुखों का पहाड़ टूट पड़ेगा जिसका अंदाज़ा गांव वाले को भी नहीं था। गांव वाले खड़े होकर के तमाशा देख रहे थे और उनको देखने में मज़ा भी आ रहा था कि चलिए किसी की पत्नी भाग करके आई है और भाग कर आने के बाद किसी के घर में ज़बरदस्ती रहना चाहती है। गांव वाले को भी ये स्टोरी में बहुत मज़ा आ रहा था। लेकिन पहले तो अपने मंटू को रॉड से वार करती है और उसको जो है हमेशा हमेशा के लिए सुला देती है। उसके बाद खुद फंदे पर लटक करके अपनी जान दे देती है। जब उसकी माँ को पता चलता है तो उसकी माँ दौड़ करके आती है। दौड़ करके आने के बाद सब कुछ खुलता है। खुलने के बाद ये बस सवाल उठता है कि आखिर इस बंद कमरे में हुआ क्या था कि मंटू भी इस दुनिया को छोड़कर चला गया और पुष्पा भी इस दुनिया को छोड़ करके चली गई। आरोपों का दौर जो है चालू होता है और चालू होने के बाद मंटू की माँ कहती है कि पुष्पा के घर वालों ने ये सब कुछ किया धारा है, वो लोगों ने सब कुछ करवाया है। उसके बाद जब पुष्पा के घर वालों से पूछा जाता है तो वो लोग कहते हैं कि यही बार बार लेकर हमारी बेटी को भागा करता था, इसी ने सब कुछ करवाया होगा और ये जो है इसी के घर वाले यानी मंटू के घर वालों का सब किया जा रहा है। लेकिन पुलिस एक एक बिंदु पर जांच करती है और जांच करने के बाद में समझ में आता है।